आई दोस्तों तो ये देखो ये है हिमारा हिमाचल और ये हिमाचल का एक छोटा सा गाउं बहुत ही संदर गाउं और मैं तो आपका निलू भाई हूं और ये मेरा ही गाउं है हमारा दिश्टी कांगडा तसीर देरा बीप्यो बगली तो आप देख साथ है कि हमारे गाउं में कितने कच्चे और कितने पक्के और एक दूसरे के साथ कंदे मिड़ी हुई है मतलब कहने का मतलब एक दूसरे के साथ गर जुड़े हुए हैं जिस तरह से ये गर जुड़े हुए उसी तरह से हम लोग एक दूसरे से जुड़े हुए हैं तो ये देखकर बहुत ही दिलखुश होता है कि हम हिमाचल में रहते हैं और गाउं में रहते हैं गाउं में कई द प्यारे यहां के बोले वाले लोग हैं और यहां की हर्याली को देखकर तो दिल ही फुश हो जाता है दिल भी हरे बरे हो जाते हैं जो ही माचल में आता है तो आप देख सकते हैं कि यह हमारा गाउं देखने में कितना ही प्यारा और यहां के लोग भी उतने ही प्यारे और देख सोईते हैं कि यहाँ पर भी काफी केतिवारी होती है और यहाँ पर कही प्रतार की जड़ी बूटियां पाई जाती है ऐसी बात नहीं है यही माचल है यहाँ पर आदे से ज़्यादा जंगलों में तो जड़ी बूटियां पाई जाती है और बहुत ही ज़्यादा लकडी जड़ी पूटियां और जंगली जानबर मतलब हिमाचल में जो रहता है उसका दिल कहता कि कहीं बाहर नहीं जाना ह्हाम अधि में बढ़ively जाते हैं हम नहीं पर दिल ही नहीं लगता है क्या जो डिटını बना रहता है क्या आपका यह लगताया है घ्माचल एंग अनु के में अच्छा लगता है अगरता भालें हैं मुतं हुआ हैं संताथ की और इहां पर देख सकते हैं कि आप में जब ज़्ञाइद होते हैं और भी तो बहुत ही दूमदाम से शादी होती है हमारे हिमाचल में और पहाड़ी दाम यहां की बहुत ही मुशूर दाम होती है बरसाद का मोसम है देख सकते हैं आपकी यहां पे जो काफी ज़्यादा मतलब बारिश भी होती है लेकिन बारिश में बहुत ही इनन्द आता है यहां पर जो कि बारिस में जब नहाते हैं तो बहुत ही रंद आता है यहां पर यह देख सकते हैं कि हमारा फिर से गाउं का एक रोंड और लगने जा रहा है तो आप देख सकते हैं वीडियो में कितना ही प्यारा गाउं है तो अगर हमारा आपको गाउं अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें हैं फिर से बताना जाता हो कि हमारा जिश्टी का अंगडा तसीर दे रहा है और ये हिमाचल का एक बहुत ही चोटा सा त्यारता गाउं है तो अगर ये मेरी गुरी आपको अच्छी लगी हो तो जाँ